आज हम बनाएँगे औषधि गुणों से भरपूर बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही लाजवाब रेसिपी। आज हम करेले की ऐसी प्रजाति की रेसिपी बना रहे हैं जो खाने में तो बहुत स्वादिष्ट होती है, साथ ही ये वज़न घटाने में भी बहुत सहायक होती है। इस सब्जी में बहुत ही कम कैलोरी पाई जाती है। इस सब्जी को खाने से हमारी आँखों की रोशनी तेज होती है, साथ ही हमारा बीपी भी कंट्रोल रहता है और ये डायबिटीज़ पेशेंट के लिए अमृत से कम नहीं है।
नमस्कार दोस्तों, मैं रुचि वर्मा, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे।
आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब जंगली करेला, ककरोला, कटरोला। ये दुनियाकीसबसेताकतवर सब्जियों में गिनी जाती है। इसके बहुत से नाम हैं, आप इसे किस नाम से जानते हैं प्लीज़ आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। वैसे तो ये करेले की प्रजाति होती है, ये बरसात के मौसम में मिलने वाली सब्जी होती है। ये करेले की तरह बिल्कुल भी कड़वी नहीं होती है। ककरोला या कटरोला को हमने छील लिया, आप इसे बिना छीले भी काट सकते हैं। सब्जी बनाने के लिए मसालों को देख ले रहे हैं। 10 से 12 कलियां लहसुन की, हरी मिर्च, एक लाल मिर्च, एक छोटा चम्मच जीरा, 10 से 12 काली मिर्च, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, जावित्री, एक छोटा टुकड़ा अदरक का। इन सभी मसालों का हम पेस्ट तैयार कर लेंगे। मसाले का पेस्ट हमने तैयार कर लिया है। ककरोला या कटीले परवल की सब्जी को भी हमने धुलकर काट लिया। इसके हमने छोटे मीडियम साइज़ के पीस कट किए हैं। गैस पे हम कढ़ाई चढ़ाएंगे। कढ़ाई में हम एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। आप सरसों के तेल की जगह जो भी ऑयल खाना पसंद करते हैं वो डाल सकते हैं। तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका। अब मीडियम साइज़ में कटा हुआ एक बड़ा प्याज डाल देंगे। साथ ही इसमें हम एक चुटकी हींग डाल देंगे और इसे हम चला लेंगे। प्याज को हमें बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना, बस हल्का सॉफ्ट होने तक पकाना है। प्याज अच्छे से पक चुका। अब हम मसाले का पेस्ट डाल देंगे। साथ ही इसमें एक छोटा चम्मच हम हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। इन सभी मसालों को आपस में अच्छे से हम मिला लेंगे। सभी मसाले आपस में अच्छे से मिल चुके हैं। मसाले में अब हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी डालने से मसाले हमारे जलते भी नहीं और मसाले अच्छे से पक भी जाते हैं। मसाले को एक बार हम चला लेंगे। अब इसे हम ढक कर तेल छोड़ने तक बिल्कुल स्लो आंच में पका लेंगे। मसाले को पकते हुए 3 मिनट हो चुके हैं। अब हम ढक्कन को हटा देंगे। मसाले ने तेल छोड़ दिया। मसाला अच्छे से पककर तैयार हो चुका। इसे एक बार हम चला लेंगे। मसाले में अब हम कटीले परवल को डाल देंगे। इसे आपस में हम अच्छे से मिला लेंगे।
मसाला अच्छे से कटीले परवल या ककरोला में मिल चुका है। इसे हम ढक कर पाँच मिनट के लिए बिल्कुल स्लो आंच में पका लेंगे। ककरोला या करेले की सब्जी को पकते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। इसे हम आपस में अच्छे से मिला लेंगे। जंगली करेला अच्छे से धीमी आंच में फ्राई हो चुके हैं। अब इसमें हम एक कप पानी डाल देंगे। आप इस सब्जी को सूखी सब्जी भी बना सकते हैं या आप इसे ग्रेवी वाली सब्जी भी बना सकते हैं। हम इसे ग्रेवी वाली सब्जी बना रहे हैं। ये दोनों तरीके से बेहद स्वादिष्ट रेसिपी लगती है। कढ़ाई पे हम ढक्कन लगा देंगे। इसे हम ढक कर पाँच मिनट के लिए मीडियम आंच में पका लेंगे। सब्जी को पकते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम ढक्कन खोलकर देख लेंगे। चटपटी मसालेदार जंगली करेले की सब्जी बनकर तैयार है। हमने इस रेसिपी में बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं रखी है, बस हल्की चिपचिपी ग्रेवी रखी है। सब्जी को हम कटोरी में निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, इस सब्जी के बहुत से नाम हैं, आप किस नाम से जानते हैं? प्लीज़ आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। हमारे लखनऊ में इसे जंगली परवल या जंगली करेला के नाम से जानते हैं।
फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है प्लीज़ आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। मिलती हूँ आपसे आने वाली अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।